Hello friends, welcome back to my channel live life with Punita. कैसे हो आप? और मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप भी बिल्कुल ठीक होंगे। तो अभी मैं गोरखपुर स्टेशन पे आ गई हूँ और मैं अभी जा रही हूँ रोडवेज़, जहाँ से हमें बस मिलेगी सिद्धार्थनगर के लिए। स्टेशन से ज़्यादा दूरी पे नहीं है रोडवेज़, बस 5 मिनट की दूरी पे है। और वो सिद्धार्थनगर का जो बस था वो पास में ही लगा था, हमें रोडवेज़ नहीं जाना पड़ा, पास में ही लगा था स्टेशन से। तो अभी हम लगेज वगैरह सब रखवा देते हैं और हम सीट पे बैठ जाएंगे। आगे की सीट हमें मिली थी बैठने के लिए। बड़ा बढ़िया फूल है जीजा।
ये देखिए, ये यहाँ चाय पी रहे हैं सब लोग।
ये चाय पियोगे तुम लोग बच्चों?
ये
हमको हम लोगों को कुछ खिला दी, नहीं खाए हम सुबह से।
तो अभी हम चाय पी लेते हैं। और ये भट्टी का चाय बहुत टेस्टी चाय बनाए थे, तो सभी ने चाय पी लिया है।
मास्क लगा कह दियो ना अपनी हो जाएगा कवर। हमको बुला लेगी।
जाइए बैठिए, जाइए बैठिए, जाइए बैठिए, जाइए बैठिए, मत उतरिए। कोई बैठेगा तो उठा भी नहीं पाएंगे।
परी अरे एंजल तो आ रही है।
हम सब लोग निकल दिए सिद्धार्थनगर के लिए। अब हम लोग बस में बैठे हैं देखिए। और अभी 3 घंटे बाद हम लोग पहुंच जाएंगे। देखिए कितना गर्मी हो रहा है, बारिश बहुत ज़्यादा हुआ है फिर भी गर्मी हो रहा है।
यहाँ तो लग रहा है कि ज्यादा नहीं हुआ है बारिश, ऐसे ही उमस हो रहा है, फिर बारिश बदल जा रहा है।
वो देखिए हस्बैंड मेरे वहाँ पे खड़े हैं और जितने बच्चे हैं सारे बच्चे वहाँ बैठे हैं। ये देखिए सब अपने धुन में खोए हैं। अब मैं जहाँ जा रही हूँ सब बहुत खुश हैं।
पूरा उतरल जाए तो पूरा आ गया, टिकट उकट बुक हो गया उसका।
कौन कहाँ है, कौन कहाँ है?
क्षमा बतियाई थी, क्षमा चलोगी तो चलो।
तो अभी हम बस में बैठ गए हैं और बस जो है वो चल दी है। और अभी स्लो ही बस चला रहे हैं क्योंकि जितने भी ट्रेन से उतरे हुए पैसेंजर होते हैं ना, वो सब आगे मिलते जा रहे हैं, तो बस को रोक रोक के सभी को बैठा रहे हैं। और रुपेश भी सभी देख रहे हैं, सब बहुत खुश हैं। और गर्मी भी बहुत ज़्यादा लग रही है, ऐसा लग रहा है कि जैसे बारिश होगा। और उमस बहुत ज़्यादा, उमस तो बहुत ज़्यादा है, पूरा जो है पसीने से सब एकदम लथपथ हो गए थे। और सुबह सुबह जब फ्रेश होइए तो थोड़ा अच्छा लगता है, पर अभी कोई नहीं, सब हम लोग ट्रेन से उतर के सीधे हम लोग यहाँ पे आ गए थे। सिर्फ हमने चाय पिया है, बाकी बाहरी कोई आइटम हम लोग नहीं लिए हैं। बच्चों को हमने एप्पल काट के दे दिया था और उन्होंने खा लिया है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये गोरखपुर रोडवेज का है। अभी हम स्टेशन पे पहुंच जाएंगे और सामने जो दिख रहा है ना वो गोरखपुर स्टेशन है। आइए, मैंने वहाँ एक पुतला बना है, ये किसका है मुझे नहीं पता, पर मैंने थोड़ा सा रिकॉर्ड कर लिया। और ये गोरखपुर का स्टेशन है। तो आगे जैसे ही हम गए आनंद नगर तक पहुँचे थे, वैसे ही बहुत बारिश हुई, बहुत ज़्यादा, तो थोड़ा राहत मिला, पूरा ठंडा हो गया था मौसम, पसीना भी नहीं हो रहा था। और बच्चे भी, सारे बच्चे सोते हुए जा रहे थे क्योंकि रात भर वो 2 बजे तक तो सिर्फ वो जगे थे, 2 बजे के बाद सोए थे, तब तक हम गोरखपुर उतर गए थे। और मैं यहाँ का नज़ारा आपको दिखा रही हूँ, कितना अच्छा है, पूरी तरफ ग्रीन ग्रीन है। मैं बहुत खुश थी और ये देख के इतना मन में उत्साह हो रहा था। सावन है तो हरियाली तो चारों तरफ मिलेगी ही मिलेगी। और अभी हम सिद्धार्थ नगर आ गए हैं और यहीं पे हम उतर जाते हैं। फिर हम जहाँ जा रहे थे वहाँ पर जा रहे हैं अभी हम, मैं आगे बताती हूँ आपको। तो हम और हस्बैंड बाकी लोग आगे जा रहे हैं, जीजा और ये गए हैं आगे और फिर पीछे से हम लोग थे। बच्चे तो दौड़ते दौड़ते चले गए थे। बस जहाँ पे बस हम लोग को छोड़ा था वहाँ से मात्र 5 मिनट की दूरी है और अभी हम बस पहुँचने वाले हैं। तो ये मैं रास्ता इसलिए रिकॉर्ड कर रही हूँ कि ये एक याद रह जाएगा इसमें रिकॉर्ड, कि अब बहुत दिन बाद मैं यहाँ आती रहती हूँ ना, इसलिए मैंने पूरा यहाँ पे रिकॉर्ड कर लिया है कि ये यादें जो हैं हमेशा कभी मन किया तो मैं इसे देखकर अपनी यादों को ताज़ा कर लूँगी। तो अभी हम बस पहुँचने वाले हैं, आप वॉच करिए। और मैं इतनी खुश हूँ ना कि मैं बता नहीं सकती हूँ। बस मेरा यहाँ पे आवाज़ बैठ गया है क्योंकि हम लोग एक दूसरे से बातें कर रहे हैं। ससुराल में उतनी बातें कर नहीं पाती हूँ, किसी से चुप ही रहती हूँ, ज़्यादा लोग नहीं हैं। और यहाँ पे सब सिस्टर लोग से बातें कर रही हूँ तो आवाज़ थोड़ा भारी हो गया है और थोड़ा पानी भी चेंज हो गया है ना, इसलिए और भारी हो गया है। तो मैं आ गई हूँ। खुश रहो, खुश रहो, खुश रहो, खुश रहो।
है वो देखिए उनका मोबाइल और चश्मा रखा है।
नहीं रहने दो, दो दीदी बना लो, दो दीदी। दीदी ज्योति जी क्या कर रही हैं आप? नहीं तुम्हारा फेस नहीं दिखाएंगे, फेस ब्लर कर देंगे। ये मेरी मम्मी है। ज्योति जी क्या कर रही हैं आप?
ला ला जल्दी ला, जल्दी जल्दी।
क्या मम्मी को क्या चाहिए?
आप जा रहे हैं।
हाँ बाद में होम टूर कराएंगे। दीजिए अंगोछा बहुत कुछ हो गया है। अरे यहाँ लक्ष्मी नहीं है क्या?
अरे ज्योति जी बता नहीं रही हैं क्या कर रही हैं आप, और लक्ष्मी जी आप क्या कर, आओ खोल देते हैं। और अभी मैं बाथरूम खोल देती हूँ छवि के लिए। आओ छवि आओ, नहीं बाथरूम में जाओ, यहाँ नहीं बेटा, गंदी बात, जाओ तो जाओ बाथरूम में। मैं आ गई हूँ अपने मायके, और ये था सबसे बड़ा सरप्राइज़ कि मैं मायके आ रही हूँ सावन में, और बिल्कुल उम्मीद नहीं थी। और मैं बहुत खुश हूँ अपने मायके आके, मुझे बहुत खुशी हो रही है। असली मोमेंट तो रिकॉर्ड ही, भावुक हो गई थी, मैं भी भावुक हो गई थी। और दीदी को दिया था पर वो अचानक में मतलब रिकॉर्ड नहीं कर पाई, लेकिन वो मोमेंट काश रिकॉर्ड हो जाता और मैं उसे बार बार देखती। ये जो सारे मोमेंट है फ्रेंड्स, मैं इसलिए रिकॉर्ड कर रही हूँ पूरा एक एक रास्ता कि बहुत दिन दिन बाद मैं यहाँ आती हूँ, बहुत जल्दी नहीं आती हूँ, तो कभी याद आ गई मायके की तो देखती रहूँगी कि ये गलियाँ, ये चौबारे कितना प्यारा है यहाँ का ये। और यही सोचती हूँ कि मतलब काश मैं भी आसपास होती, हमेशा आती रहती, लेकिन इतनी दूर शादी हो गई है कि आने में पूरा 2 दिन लग जाता है हमें यहाँ पे आने में। और मैंने आपको दिखाया है कि कितनी लंबी जर्नी होती है हम लोग की यहाँ पे आने पे। तो हम भी बहुत ज़्यादा थक गए हैं। अभी मैं जा रही हूँ फ्रेश होने, मैंने फेस भी नहीं वॉश किया, ये देखिए मैं वैसे ही हूँ। और अभी हमने कुछ भी नहीं खाया है। आज जो दिन है, दिन क्या है रुपेश, दिन कौन सा है दीदी, दिन क्या है आज, दिन क्या है आज? बृहस्पतिवार है, समय हो रहा है 9:30, 9:30 बजे मैं पहुंच गई हूँ। अब मौसम ठंडा था तो अच्छा लग रहा था यहाँ पर। और ये देखिए रुपेश, सब बहुत खुश है यहाँ पे आके। तो चलिए अभी मैं फ्रेश हो जाती हूँ, उसके बाद से आपसे मिलूंगी, क्योंकि अभी तो सब सिस्टर लोग खाना बना रही, तैयारी कर रही हैं कि जल्दी सब लोग आएंगे, भूखे आएंगे। सारे बच्चे बहुत खुश हैं। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए, जब हम लोग यहाँ पे जुटते हैं ना तो हमारा जो किचन है, गैस जो है वो किचन से बाहर हो जाता है, बाहर ही खाना हम लोग बनाते हैं, किचन के अंदर खाना नहीं बनाते हैं। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन का बटन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे कि मैं जो भी न्यू वीडियो अपलोड करूँ उसके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। और ये देखिए मेरा रिसू राजा बेटा लेके आया पानी, लड्डू पानी लेके आया है ये। और ये पानी निकाल रहा है यहाँ से, ओ पानी तो प्लेट में गिर गया। तो ठीक है फ्रेंड्स, मैं मिलती हूँ आप लोग से थोड़ी देर बाद, थोड़ी सी फ्रेश हो जाऊँ, अंदर से अच्छी फीलिंग नहीं है, ब्रश नहीं किया है, 9 बज गया है, खराई भी हो जाएगा, तबीयत भी ख़राब हो जाएगा। तो मैं मिलती हूँ आपसे थोड़ी देर बाद। Bye bye friends. तो मैंने अभी ब्रश वगैरह कर लिया है और अभी मैं पानी पी लेती हूँ। सबने पानी पी लिया है, सबने चाय नाश्ता भी कर लिया है, नाश्ता नहीं वही चाय से पिया है सबने। और सब अभी रेस्ट कर रहे हैं, बाद में जाएंगे, थोड़ी देर बाद नहाने जाएंगे। तो मैं ब्लॉग को यहीं समाप्त करती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट अच्छी सी वीडियो में। Bye bye friend.